Next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। अब हम बात करेंगे Formant की। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी अच्छी बीट्स के अंदर कहीं पर आपको प्री ड्रॉप देना है या कोई भी और छोटा सा इफेक्ट देना है, आपने कोई अपना प्रोड्यूसर टैग ऐड करना है, वहाँ पर यही ऑप्शन बहुत ज़्यादा काम आती है। मैं आपको दो तीन तरीके बताता हूँ कि इस तरह से वो चीज़ हो सकती है। यहाँ पर मेरे पास एक छोटा सा सेक्शन है, आप देखिए यहाँ पर मेरा ड्रॉप है या मेरी बीट है, वोकल मैंने ऑफ कर रखे हैं और यहाँ उससे पहले कि ये सेक्शन आता है, सुनते हैं।
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
ये जो स्क्रैच है ये मेरा अपना सैंपल पैक है, जो फ्री सैंपल पैक है। आप जाके सर्च करेंगे मेरी वेबसाइट के ऊपर dev next level स्क्रैच, आपको ये नजर आ जाएगा, फ्री सैंपल पैक है, राइट। तो ये मोटिवेटेड है जो हमने अभी यहाँ पर सुना,
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
ठीक है, बहुत बढ़िया। अब जल्दी से यहाँ पर मैं दो तीन चीज़ें करने वाला हूँ। डबल क्लिक इसको किया, राइट क्लिक किया और यहाँ से मैं गया एडिट इन पिच करेक्टर और यहाँ पर मेरे पास न्यू टोन खुल गया है, राइट। थोड़ा सा ऐसे यहाँ से जूम कर लेते हैं, अच्छे से वो नज़र आएगा।
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
अब यहाँ पर किसी के भी ऊपर मैं अगर चाहूँ थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूँ, आपको आसानी से वो चीज़ समझ आ जाए। ये देखिए यहाँ पर किसी के भी ऊपर अगर मैं डबल क्लिक करता हूँ तो इस तरह से वो जूम हो जाता है और अगर आप उसके ऊपर जाएं तो यहाँ से वेरिएशन है, वॉल्यूम है, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर हम चेंज कर सकते हैं इसकी वेरिएशन। लेकिन यहाँ बिल्कुल मैं इनमें जाता हूँ, यहाँ ये देखिए जैसे हाथ बनाता है, यहाँ Formant चेंज हो सकता है। किस तरह से, मैंने इसे पकड़ा और मैंने हल्का सा ड्रैग ऊपर करना शुरू किया। ये देखिए लिखा है Formant शिफ्ट, मैं इसे करता जा रहा हूँ ये वाला एरिया में, ये जो यहाँ पर बना हुआ है ये ग्रीन और रेड, ये पकड़ के ये कोने वाला, और देखते हैं कितना मैं चलिए थोड़ा सा हल्का सा इसे ऊपर ले गया। सुनते हैं क्या चीज़ वो बनी है।
Motivated, motivated.
आप देख रहे हैं किस तरह से ये चीज़ हुई। एक बार इसको मैं बिल्कुल पीछे ले जाता हूँ और इसको थोड़ा सा हम यूं कर लेते हैं।
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated. Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
आप देख रहे हैं ये चीज़। और अगर मैंने कंट्रोल प्रेस किया और यहाँ पर कुछ सेक्शन मैंने सिलेक्ट कर लिया और फिर जब मैंने ये बढ़ाया तो पूरे के पूरा सेक्शन जो है जितने मैंने सिलेक्ट किए हैं वो सभी का Formant चेंज हो जाएगा। अब Formant क्या चीज़ है कि वो आपके सुर कोशिश करता है कि उसी की के ऊपर रखे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपका जो सॉन्ग है वो है F sharp minor for example, तो वो कोशिश करता है एफ शार्प माइनर के ऊपर ही रहे, लेकिन आवाज़ को पतली या मोटी करता है। वैसे हम क्या करते हैं, पिच अप डाउन करते हैं, उससे क्या होता है आवाज़ पतली या मोटी ज़रूर हो जाती है, लेकिन जो गाने की की है वो चेंज हो जाती है। यहाँ ऐसा नहीं होता।
Haters gonna hate, I love to keep
अब ये देखिए, अगर इस तरह की चीज़ मेरी ड्रम से पहले हो, मैं यहाँ गया, थोड़ा सा मैंने और अप कर दिया। उसके बाद मैंने क्या किया, कंट्रोल प्रेस और ये बीच के थोड़े से सिलेक्ट किए, ठीक है, और बिल्कुल कोने में ले जाके इनका भी थोड़ा सा Formant उठाया, लेकिन उतना नहीं जितना एंड में था। तो यहाँ से ओरिजिनल होगा, इतने से एरिया में थोड़ी सी और पतली होगी और यहाँ पर और ज़्यादा। सुनते हैं बैक करके क्या बना, एक बार सिलेक्ट ही कर लेते हैं।
I love to keep it motivated. Haters gonna hate, I love to keep it motivated. Haters gonna hate.
ठीक है, यहाँ थोड़ा ओवर कर दिया है मैंने। ये गए ड्रैग एंड ड्रॉप, यहाँ गए,
Haters gonna hate, I love to keep it motivated.
Nice, बहुत बढ़िया। अब हम वापस यहाँ जाते हैं, दूसरा तरीका देखते हैं। मैंने डबल क्लिक किया, वही जो ओरिजिनल था, यहाँ रीसैम्पल की जगह मैंने क्लिक किया और मैं करता हूँ स्ट्रेच। तो ऑब्वियसली यहाँ से हम स्ट्रेच कर सकते हैं, कुछ और चीज़ें कर सकते हैं। मैं यहाँ पर गया स्ट्रेच प्रो, ये नई ऑप्शन आई है। अगर आप FL studio 12 या 20 लेकिन 20.1, 2, 3, 5 इस तरह कुछ यूज़ कर रहे हैं, उसके अंदर शायद ये ऑप्शन ना हो, ये लेटेस्ट में है, तो आप अपना FL studio अपडेट कर लीजिएगा। यहीं पर प्रेस करके सुनाता हूँ।
Haters gonna hate, I love to keep it motivated.
ये पकड़ा, ये देखिए जब भी मैं इसे प्लस या माइनस करूंगा, हम यहाँ से देख सकते हैं कितने सेंट वो ऊपर या नीचे यहाँ पर दिख रहा है। वो देखिए Formant शिफ्ट हो रहा है।
Haters gonna hate, I love to keep it motivated. Haters gonna hate, I love to keep it motivated.
आप देख रहे हैं वो कोशिश कर रहा है कि की वहीं रहे, लेकिन पतली होती जा रही है आवाज़। और मैं वापस गया राइट क्लिक रीसेट, और यहाँ अगर मैं क्रिएट ऑटोमेशन क्लिप करूँ, इसको मैंने यहाँ पर यूँ रख दिया है, double click right create automation clip. ये मेरे पास एक छोटी सी क्लिप आ गई है, ठीक है। मैं इसे हल्का सा नीचे ले गया और ये वाले को हल्का सा ऊपर। तो देखते हैं क्या होता है। हम ऑटोमेशन भी देखेंगे और साथ में इस फेडर को भी।
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated. Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
ठीक है, थोड़ा सा और डाउन ले जाते हैं इसको, काफ़ी ऊपर ले जाते हैं, यहीं से ले जाते हैं थोड़ा। चलिए और पीछे ले गए।
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
Nice, बहुत बढ़िया। एक बार इसको करते हैं कॉपी और वापस से कर देते हैं पेस्ट। जहाँ सब कुछ था मैं वहीं वापस लेकर आ रहा हूँ, सो that हम अगला तरीका जो देखेंगे उसमें ये ऑटोमेशन असर ना करे। वैसे ऑटोमेशन को हम डिलीट भी कर लेते। डबल क्लिक, अब मैं इसे यहाँ पर ट्रैक पे क्लिक किया और ये एक नंबर में चले गई है 24 में, ठीक है। यहाँ पर मैं जाता हूँ, लेता हूँ पिक्चर। अब वैसे तो इस सॉन्ग का जो की है वो है D sharp minor, D sharp minor पे गई, पर मान लीजिए नहीं भी पता, मैं कहीं भी रैंडम ले गया, क्योंकि जो मेरी रीट्यून स्पीड है उसे मैं यूज़ ही नहीं कर रहा, मैं तो एकदम बंद कर रहा हूँ, राइट। ऑब्वियसली जब की में रहेंगे तो बेटर रहेगा। मैं यहाँ पर सिर्फ आपको दिखाने वाला हूँ इस पिक्चर के अंदर जो ये हमारे पास ऑप्शन है Formant. एक बार सुनते हैं, पहले यहाँ क्लिक किया और ये आया।
I love to keep 'em motivated.
ठीक है, ये ऑन किया Formant,
Haters gonna hate, I love.
हल्का सा कट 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 कुछ करना शुरू किया है। अब देखिएगा थोड़ा सा मैं इसको यहाँ पर फीमेल साइड या मेल साइड, यानी कि वही पतली आवाज़ और मोटी आवाज़, हल्का सा किया
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
तो काफ़ी कड़ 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 वो इस तरह की सुन रही है क्योंकि वो अपनी तरह से कोशिश कर रहा है। तो कभी-कभी ये जच जाएगी, ये नहीं जच रही, आपको थोड़ी क्लीन चाहिए, वो ट्यूनिंग सी नहीं चाहिए, जो ये एक, एक नोट के ऊपर दूसरे जंप कर रहा है, वो आर्टिफैक्ट आ रहे हैं, तो आपको कभी आप, अ, न्यूटोन से कर सकते हैं, या फिर तीसरा तरीका आपने डबल क्लिक किया और वहाँ पर आप स्ट्रेच प्रो के साथ भी कर सकते हैं। ये चीज़ भी अगर हम देखें तो right click, create automation clip, आपके सामने एक क्लिप आ गई है, इसे मैंने किया बंद, यहाँ गए, इसे किया, यहाँ कहीं भी थोड़ा नीचे रखते हैं, इसे ऊपर और फिर से वापस नीचे।
Haters gonna hate, I love to keep 'em motivated.
Right, तो कितनी ही अच्छी चीज़ है, कितनी बढ़िया चीज़ है। Formant आप अपने प्री ड्रॉप्स या फिर अपने प्रोड्यूसर टैग्स, इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ों में, और सिर्फ वोकल के ऊपर ही नहीं, ये आप मेलोडीज़ के ऊपर भी ट्राई करके देखिएगा और भी बहुत सारी चीज़ों के ऊपर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा एकदम डिफरेंट रिजल्ट्स आपके सामने आएंगे। और जी हाँ, आप बिल्कुल सही देख रहे हैं, हंड्रेड के एक लाख सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। Thank you so much. तो सब्सक्राइब तो आप करेंगे ही, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा सो that कोई भी लेक्चर आप मिस ना करें। FL studio का एडवांस लेक्चर चल ही रहा है, साथ में एबलटन के भी लेक्चर्स आते जा रहे हैं और आने वाले टाइम में हम और भी बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें करेंगे। और मेरा नया चैनल है dev next level बीट्स, इसके ऊपर काफ़ी मैं फ्री बीट्स आजकल अपलोड कर रहा हूँ, ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो मेरी बीट अपलोड करने की स्पीड भी बढ़ेगी। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.